जय माता दी, जय माँ कामाख्या। धूम धूम धूमावती ठ ठ। माँ भगवती धूमावती दस महाविद्या में से एक महाविद्या है। श्रीमद् देवी भागवत महापुराण के अंतर्गत माँ धूमावती के बारे में आज हम चर्चा करेंगे, क्योंकि यह भी देवी भागवत महापुराण का एक अंश है, क्योंकि सबसे बड़ी देवी है, इसलिए इनकी चर्चा करना भी आवश्यक है। बहुत से मनुष्य जानते ही नहीं हैं, यानी कि 80 प्रतिशत व्यक्ति नहीं जानते कि धूमावती नाम की भी कोई देवी जी होती है, क्योंकि इनकी पूजा करने से बड़े बुजुर्ग परिवार के सदस्यों को रोकते हैं, क्योंकि इनकी पूजा बहुत विशेष नियम कानून से की जाती है। धूम धूम धूमावती ठ ठ, किसी ने मंत्र भी नहीं सुना होगा। कामदात्री काम हंत्री कृष्णा चे कपर्दिनी कुमुदा कृष्ण देहा च कालिंदी कुल पूजिता। मां धूमावती की ये स्तुति है। तो धूमावती मां के मंदिर भी कोई नहीं बनाता है, क्योंकि यह हर किसी के बूते में नहीं, हर किसी की शक्ति में नहीं है कि उनके मंदिर बनाते। पूरे भारत में गिने चुने आठ दस मंदिर हैं केवल, जहां धूमावती मां को बिठाया गया है। बाकी धूमावती मां के मंदिर ही नहीं है। तो जब मंदिर ही नहीं है तो पूजा कैसे होगी, कैसे व्यक्ति जानेंगे? तो धूमावती मां का जो स्तवन होता है, भद्रकाली महाकाली डमरू वाद्यकारिणी स्फारित नयना चेव टक टंकित हासिनी धूमावती जगत करती शूर्प हस्ता तथैव च अष्टनामात्मकम स्तोत्रम यह पठेत भक्ति संयुक्तः तस्य सर्वार्थ सिद्धि स्व सत्यम सत्यम हिम पार्वती। यानी माता पार्वती का ही एक रूप है।
भद्रकाली का ही एक रूप है, महाकाली का ही एक रूप है। जगत पालन करने वाली है सूप, सुर्पहस्ता, यानी सूपा जिससे कि हम अपने धान को, अनाज को साफ करते हैं और जो खराब खराब चीज होती है उसे बाहर निकाल करके फेंक देते हैं। उसी प्रकार से मां भगवती धूमावती भी अपनी जिंदगी के बहुत से जो खराब चीज होती है उनको सूपे में छान करके एक तरफ कर देती है और आपको सुरक्षित कर देती है। तो मां धूमावती के ये आठ नाम हैं। मतलब जो व्यक्ति इन आठ नामों को भक्ति पूर्वक रोजाना पाठ करता हो उसे सर्वार्थ सिद्धि प्राप्त होती है। यह सत्य है, सत्य है, सत्य है, ऐसा बताया गया है। कौन कौन से आठ नाम? भद्रकाल्ये नमः, ओम महाकाल्ये नमः, ओम डमरू वाद्यकारिणी नमः, स्फारित नमः, टकटंकित हासिनी नमः, धूमावत्ये नमः, जगत करते नमः और शूर्पहस्ताय नमः। ये आठ नाम हैं। तो मां धूमावती की उपासना हर कोई व्यक्ति नहीं कर सकता, इसकी कुछ योग्यता होती है। वही मां धूमावती भगवती की आराधना कर सकता है, साधना कर सकता है, पूजा कर सकता है। सुहागन स्त्रियों को मां भगवती की पूजा करने का अधिकार नहीं बताया गया है। शास्त्र में लिखा हुआ है, क्योंकि मां भगवती धूमावती स्वयं अपने आप में विधवा स्त्री के स्वरूप में वर्णन किया गया है। इसके पीछे कहानी है हमारे शास्त्र में, और उस कहानी की वजह से ऐसा कहा जाता है कि सुहागन स्त्रियों को मां धूमावती की उपासना पूजा नहीं करनी चाहिए। हां, विधवा स्त्री मां धूमावती की भक्ति कर सकती है, पूजा कर सकती, पाठ कर सकती है, जप कर सकती है, इवन हवन भी कर सकती है। और मां धूमावती के नाम का हवन किसी दुर्गा जी मंदिर यानी सात्विक मंदिर में नहीं होता है। आकाश के नीचे कोई भी यज्ञ कुंड बना करके उनका हवन किया जाता है। किसी सात्विक देवी जी के मंदिर में मां धूमावती के नाम से हवन नहीं करते हैं, ऐसा भी शास्त्र कहता है। इसीलिए तो हमारे बड़े बुजुर्ग लोगों ने कभी बच्चों के मुख पर मां धूमावती का नाम ही नहीं आने दिया, और इसीलिए उनकी उपासक व्यक्ति बचे ही नहीं।
तो कामदात्री कामहंत्री कृष्णा चे कपर्दिनी कुमुदा कृष्ण देहा च कालिंदी कुलपूजिता। तो मां धूमावती के पास में जो उनका अस्त्र है, कोई तलवार त्रिशूल नहीं है, सूपड़ा है, सूपड़ा, जिससे हम धान को साफ करते हैं ऐसे वैसे, वही अपन हमारी समस्याओं को, हमारे शत्रुओं को सूपड़े से बाहर निकाल के फेंक देती है, जिंदगी से बाहर कर देती है। इसीलिए मां धूमावती को उग्र देवी के रूप में भी माना जाता है। और उनका जो चित्रण, जो फोटो बनाया गया है, उसमें उनको दरिद्रता भी बताया गया है। फटे हुए कपड़े पहने हैं उनके पास में, उनकी सवारी कौवा है। नॉर्मली आप देवी जी की पूजा करते हैं तो वो सुहागन रूप में रहती, सोलह सुहागन करके रहती है और शेर की सवारी करती है। परंतु मां भगवती धूमावती एक वाहन में बैठती है जिसका कौवा उस वाहन को चलाता है। तो धूमावती मां के बारे में तंत्र विद्या की देवी माना जाता है। और तंत्र में भी वो जो इसके गुरु से, जो मनुष्य गुरु से दीक्षित हो, वही मनुष्य मां धूमावती की साधना और उपासना कर सकता है। दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ, इसका मंत्र जप करने से आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या नहीं हो सकती। दस महाविद्या है, उस दस महाविद्या में मां धूमावती का नाम सातवें नंबर पे आता है। काली तारा महाविद्या षोडशी भुवनेश्वरी भैरवी छिन्नमस्ता च धूमावती, यानी सातवें नंबर पर मां भगवती धूमावती का नाम आता है। इनके बारे में हमारे कुछ शास्त्र हैं, उनमें एक कथा भी बताई गई है कि मां धूमावती बनी कैसे। एक बार भगवती पार्वती, अब यहां पे शब्द का इस्तेमाल देखिएगा कि एक बार भगवती पार्वती भगवान शिव के साथ कैलाश पर्वत पर बैठी हुई थी। उन्होंने महादेव से अपनी भूख का निवारण करने का निवेदन किया। तो जब बार बार पार्वती मां ने भोलेनाथ से कहा कि मुझे भूख लग रही है, भूख लग रही है, परंतु जब भगवान शिव जी ने उनकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, तब उन्हें भूख इतनी तेज लगी कि महादेव को उठा करके ही निगल गई।
और उनके शरीर से धूम धुआं निकला। शिव जी ने उस समय पार्वती जी से कहा कि आपकी सुंदर मूर्ति धुएं से ढक जाने के कारण धुमावती या धुमरा कही जाएगी। तब से पार्वती मां को धुमावती कहा गया है। यानी रूप पार्वती का ही है, परंतु अलग किस्म का रूप हो गया उनका, क्योंकि धुएं से ढक गई थी वो। धुमावती ये महाशक्ति में आती है, इसलिए इसकी साधना करने के पहले नीचे से एबीसीडी सीखना चाहिए। डायरेक्ट धुमावती की आराधना साधना नहीं की जाती है। और धुमावती महाशक्ति अकेली है तथा स्वयं नियंत्रिका है, इसका कोई स्वामी नहीं है, इसलिए इसे विधवा कहा गया है। विधवा देवी मानते हैं, इसलिए कहते हैं कि सुहागन स्त्रियों को मां धुमावती की उपासना साधना जप और उनकी मूर्ति के दर्शन भी नहीं करने चाहिए। दुर्गा सप्तशती के अनुसार, अब चूंकि हम यहां पे श्री देवी भागवत महापुराण के अंतर्गत हम आपको धुमावती देवी जी के बारे में बता रहे हैं, तो दुर्गा सप्तशती जो किताब है उनके अनुसार इन्होंने ही प्रतिज्ञा की थी कि जो मुझे युद्ध में जीत लेगा तथा मेरा गर्व चूर कर देगा वही मेरा पति होगा। ऐसा दुर्गा सप्तशती में आप पढ़ोगे तो आएगा। तो ऐसा कभी नहीं हुआ। अतः यह कुमारी है, ये धन या पति रहित है अथवा अपने पति महादेव को निगल जाने के कारण विधवा भी है, इसलिए इनको युद्ध में कोई जीत नहीं पाया और इनका कोई पति नहीं हो सकता, इसीलिए ये लड़ने के लिए आई थी वहां पर, और उन्होंने शर्त भी यही रखी। अब हम आते हैं नारद पंचास्त्र में। एक किताब है नारद पांचरात्र के अनुसार इन्होंने अपने शरीर से उग्र चंडिका को प्रकट किया था। ऐसा किताब बताती है कि उग्र सैकड़ों उग्र चंडिकाओं को प्रकट किया, सैकड़ों गिदड़ियों की तरह आवाज करने वाली थी। शिव को निगलने का तात्पर्य क्या, इसका विश्लेषण करना चाहिए हमें कि उनके स्वामित्व का निषेध।
यानी कि असुरों के कच्चे मांस से इनकी अंगभूता शिवाएं तृप्त हुई है, यही इनकी भूख का रहस्य है। इसलिए मां धूमावती का जब भी पूजा पाठ किया जाता है और हवन किया जाता है तो कच्चे मांस से हवन करना चाहिए, तभी वो तृप्त होती है। तो लोगों को मालूम नहीं, आजकल बहुत से मनुष्य मां धूमावती मां धूमावती की साधना करते फिरते हैं और फिर पागल हो जाते हैं। और कुछ लोग अपने शत्रु नाश के लिए भी मां धूमावती का प्रयोग करते हैं और वो भी बर्बाद हो जाते हैं, क्योंकि मां धूमावती का प्रयोग करने वाले बहुत कम मनुष्य हैं जिन्हें ज्ञान ही नहीं है। वो धूमावती का प्रयोग करा रहे हैं वैदिक रूप से। अरे ये तंत्र की देवी है, इसमें वैदिक काम नहीं करता है, परंतु सामान्य मनुष्यों को ये ज्ञान नहीं। और आप यहां जितने भी बैठे हुए हैं, आपको भी ज्ञान नहीं। किसी पंडित जी ने आपको सलाह दे दी कि अरे आपके दुश्मन बहुत ज्यादा हो गए, बिजनेस में घाटा हो रहा है, मां धूमावती का अनुष्ठान करा लो, मैं कर दूंगा। अरे वो तंत्र की देवी है, क्या जिन महाशय ने आपको बोला, क्या उनने कभी तंत्र सीखा? क्या उनके गुरु तांत्रिक थे? तो जो व्यक्ति बिना ज्ञान के, अज्ञानता से मां धूमावती की अनुष्ठान कराता है, वह बर्बाद हो जाता है, उसके कुल का नाश हो जाता है। तो असुरों के कच्चे मांस से इनकी अंगभूता शिवाएं तृप्त हुई, यही इनकी भूख का रहस्य है। जैसे कि मां धूमावती का हम ध्यान बोलते हैं तो इन्हें विवर्ण कहा जाता है, चंचला कहा जाता है, काले रंग वाली कहा जाता है, मेले कपड़े धारण करने वाली, खुले केशों वाली विधवा स्त्री काक ध्वज वाले रस्त पर आरूढ़ है, हाथ में सूप धारण किए हैं, भूख प्यास से व्याकुल है तथा निर्गम निर्मम आंखों वाली बताया गया है। यानी कि मां धूमावती की उपासना करने का मतलब है उनकी जो शिवाएं हैं बहुत सारी, उनको तृप्त करना, और उनको तृप्त करने के लिए बलि देना होती है, खून चाहिए होता है, मांस चाहिए होता है। और यदि आपने बलि नहीं दी और मां भगवती धूमावती का आह्वान कर लिया और उनके साथ में बहुत सारी शिवाएं आ गई, तो आपके खून की प्यासी हो जाएगी। इसलिए मां धूमावती की उपासना नहीं करनी चाहिए और न ही पूजा करते हैं। इसलिए हमारे बड़े बुजुर्ग कभी उनकी जीबान पर भी मां धूमावती का नाम नहीं आया।
और नहीं ना मां धूमावती का अनुष्ठान होता है। बहुत से गांव हैं, उन गांव के गांव ऐसे हैं जिनमें एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं जिन्हें मां धूमावती के बारे में ज्ञान हो। अब स्वतंत्र तंत्र के अनुसार सती ने जब दक्ष यज्ञ में योगाग्नि के द्वारा अपने आप को भस्म कर दिया, तब उस समय जो धुआं उत्पन्न हुआ उससे धूमावती विग्रह का प्राकट्य हुआ। एक जगह यह भी लिखा हुआ है। तो धूमावती की उपासना जो है विपत्ति नाश करने के लिए की जाती है, रोग निवारण के लिए की जाती है, युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए की जाती है, उच्चाटन मारण आदि के लिए भी की जाती है। कि ये ना सीधे सीधी बात यह है कि मां भगवती धूमावती जो है ये तंत्र की देवी है और इनकी पूजन अर्चन रात को ही की जाती है और बलि दिए बिना इनकी पूजा स्वीकार नहीं होती है। शाक्त प्रमोद में कहा गया है कि इनके उपासक पर दुष्ट अभिचार का प्रभाव नहीं पड़ता है। यानी जो व्यक्ति इनकी उपासना करता है उसके ऊपर कोई तांत्रिक अभिचारिक कर्म नहीं हो सकता, और यदि कोई ने करने की कोशिश की तो उसके ऊपर उल्टा प्रहार उसी के ऊपर हो जाता है। यानी कोई मनुष्य जिसका चंद्रमा बहुत कमजोर हो, चंद्र राहु एक साथ बैठा हुआ हो, जिसके ऊपर तांत्रिक अभिचारी कर्म होने की संभावना बहुत ज्यादा होती है, जिंदगी में पागलपन की अवस्था भी आ सकती है चंद्रमा कमजोर होने की वजह से, या फिर चंद्रमा के आगे पीछे कोई भी ग्रह नहीं हो, चंद्रमा के ऊपर राहु की दृष्टि हो, तो मान करके चले ऐसे मनुष्य को मां धूमावती की उपासना जन्म से करना प्रारंभ कर देना चाहिए, ताकि उसके ऊपर कोई भी प्रेत बाधा, ऊपरी बाधा, तांत्रिक बाधा, काला जादू और शमशान निमंत्रण देकर के नहीं भेजा जा सकता। यानी सीधी सीधी बात है कि जो व्यक्ति मां भगवती धूमावती की उपासना करता है उसके ऊपर ये अभिचारी कर्म जो होते हैं, कौन कौन से अभिचारी कर्म? मारण, मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, ये सब कर्म षट कर्म जो होते हैं, ये षट कर्म का प्रभाव नहीं पड़ता है। संसार में रोग दुख के कारण चार देवता होते हैं। ज्वर यानी बुखार, उन्माद यानी क्रोध, दाहारुण के कोप से, मूर्छा आना, विकलांगता यम के कोप से मिलती है, धूल, गठिया, लकवा ये वरुण के कोप से मिलता है, तथा शोक, कलह, क्षुधा, तृष्णा आदि ये जो है नैऋत्य के कोप से प्राप्त होते हैं।
तो ये रोग के चार देवता मैंने आपको बता दिए हैं। यदि आपके घर में इनमें से कोई रोग है तो पूजा करना प्रारंभ कर दें आप। मतलब किसी को बार बार बुखार आता हो, बार बार उन्माद उत्पन्न होता हो, शरीर जलता हो, तो ये मान करके चले रुद्र के कोप से ये सब होता है। रुद्र यानी शिव जी। तो ऐसे मनुष्य को शिव जी की पूजा ज्यादा से ज्यादा करना है और रुद्र अभिषेक करना है और महामृत्युंजय मंत्र के जप करवाना चाहिए। यदि बुखार नहीं रुक रहा हो तो ज्वर, उन्माद तथा दाह यानी शरीर जलता हो किसी भी वजह से, तो मान करके चले कि रुद्र का कोप है, तो ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि माम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधने ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमी बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। तो मूर्छा आना, विकलांगता, ये सब यमराज की क्रोध से उत्पन्न होते हैं। तो जिसको मूर्छा, बार बार मूर्छा आने की बीमारी हो जाती है, विकलांगता हो जाती है, तो वो यमराज की पूजा करना चाहिए, यम का पूजा करना चाहिए। और जिसको गठियावाद हो जाता है, लकवा लग जाता है, उसको वरुण देवता की पूजा करना चाहिए। ना पिछले जन्म के पाप कर्म के फलस्वरूप वरुण देवता उनको ये कष्ट प्रदान करते हैं। यानी सब जो भी हम इस जन्म में जितने भी रोग शोक मिलते हैं, ये सब पिछले जन्म के कर्मों का फल होता है। यदि किसी को शोक मिलता है, कलह होती है, भूख ज्यादा लगती हो, तृष्णा बहुत ज्यादा उत्पन्न हो जाती हो, तो ने निरति के क्रोध से, नेरित्य के क्रोध से ये शोक, कलह, क्षुधा, तृष्णा मिलती है। तो ये जो बीमारियां बताई गई है, चारों बीमारी मां भगवती धूमावती की उपासना से शांत हो जाती है। परंतु जो भी उपासना करें विधि विधान से करें, जो भी अनुष्ठान करें विधि विधान से करें, और यह खुले आसमान के अंतर्गत होती है। घर के अंदर मां धूमावती की उपासना और पूजा नहीं होती है और नहीं हवन होता है। किताब है एक शतपथ ब्राह्मण के अनुसार धूमावती और निररति एक ही है। यह लक्ष्मी की ज्येष्ठा है। अतः ज्येष्ठा नक्षत्र में व्यक्ति उत्पन्न जीवन भर दुख भोगता है, इसलिए मां धूमावती की उपासना भी ज्येष्ठा नक्षत्र में ही करना चाहिए।
दूसरे नक्षत्र में मां धूमावती की उपासना नहीं करनी चाहिए, अनुष्ठान भी प्रारंभ नहीं करना चाहिए। ज्येष्ठा नक्षत्र इसके लिए सबसे उचित समय होता है। अब हम चलते तंत्र ग्रंथों के अनुसार। धूमावती उग्र तारा ही है, जो धुमरा होने से धूमावती कही गई है। और दुर्गा सप्तशती में एक शब्द आया है वाभ्रमी और तामसीना से इन्हीं की चर्चा की गई है। जब ये प्रसन्न हो जाती है तो रोग शोक को नष्ट कर देती है तथा कुपित होने पर समस्त सुखों और कामनाओं को नष्ट भी कर देती है। तो ये कौन करती है? मां धूमावती। दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ। तो मां धूमावती की आराधना, उपासना और अनुष्ठान हर किसी से नहीं कराना चाहिए और हर कभी नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपके जो बचे कुचे दुख है, बचे कुचे जो दुख या सुख है या कामना है, वह नष्ट हो जाएगी। ऐसा कहा जाता है कि इनकी शरणागति से विपत्ति नाश हो जाती है तथा संपन्नता प्राप्त होती है। तो आप सभी यहाँ पे जितने भी बड़े बुजुर्ग बैठे हुए हैं उन सबको मेरा प्रणाम है। और इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि यदि आप यहाँ की देवी भागवत कथा सुनने के बाद में घर जाते हैं तो जिस किसी से भी मां धूमावती का अनुष्ठान कराएं रोग नाश के लिए, शोक नाश के लिए या विपत्ति नाश के लिए, क्योंकि हो सकता है किसी मनुष्य ने आपके पैसे खा गया हो, हो सकता है कोई व्यक्ति आपके मकान के ऊपर कब्जा करके बैठा हो, हो सकता है आपके ही भाई लोगों ने आपको घर से बाहर निकाल दिया हो, तो आपके मन में बात आ रही होगी कि हम भी धूमावती का अनुष्ठान कराएं। तो धूमावती का अनुष्ठान बहुत ही सावधानी से कराना है आपको, हर किसी के कहने पर नहीं कराना है और ऐसे व्यक्ति के माध्यम से कराना है जिसको धूमावती का अनुष्ठान करने की योग्यता हो। और जो चीज मैं आपके, हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं वो चीज वो भी व्यक्ति आप उनसे पूछें और ये चीजें बोल करके यदि वो कंफर्म करता है कि हाँ आपको लगता है कि हाँ जो हमने बताई वही बातें वो भी बोल रहा है, तो वो कर सकता है। तो ऋग्वेद में रात्रि सूक्त है, उसमें भी इन्हें सूत्रा कहा गया है। अब सूत्रा का अर्थ है सुखपूर्वक तारने योग्य।
तारा या तारिणी को इनका पूर्ण रूप बताया गया है। इसलिए आगमों में इन्हें अभाव और संकट को दूर कर सुख प्रदान करने वाली भूति भी कहा गया है। ये दुर्गा सप्तशती में सब नाम आते हैं। आपने नाम सुने होंगे, यदि दुर्गा सप्तशती का पाठ किया गया तो भूति नाम की देवी जी भी आती है, तारा नाम की देवी जी भी आती है, तारिणी नाम की देवी जी भी आती है, सूत्रा नाम की देवी जी भी आती है, वाभ्रमी भी आती है, तामसी भी आती है। तो धूमावती स्थिर प्रज्ञता की प्रतीक है और इनका काक ध्वज वासनाग्रस्त मन है जो निरंतर अतृप्त रहता है। जीव की दीन अवस्था, भूख, प्यास, कलह, दरिद्रता आदि इनकी क्रियाएं हैं। अर्थात वेद की शब्दावली में धूमावती जो है वो कड्डू है, कद्रू, जो वक्त्रासुर आदि को पैदा करती है। अब आप सोच सकते हैं कि धूमावती माँ ने वक्त्रासुर जैसे राक्षस को उत्पन्न किया था। दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ। तो इनकी साधना जब भी करते हैं तो इसमें अति संयम और ब्रह्मचर्य की आवश्यकता होती है। धूमावती महाविद्या एक उग्र साधना है, उग्र विद्या है। तो इसके लिए बहुत संयम की आवश्यकता होगी और भयंकर ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना पड़ता है। और प्रत्येक नारी को मां की दृष्टि से ही देखना पड़ता है। गुरु से परामर्श लेने के पश्चात ही साधना को करना चाहिए। यह बहुत अति दुर्लभ और अति गोपनीय है। तंत्र बाधा, काला जादू, इसका नाश करने के लिए मां धूमावती का तांत्रिक प्रयोग किया जाता है। महाविद्या धूमावती भक्त का मार्गदर्शन भी करती है और सिद्धियों को प्रदान भी करती है। बहुत से मनुष्य हम देखते हैं कामाख्या धाम में, आसाम गुवाहाटी में, नीलांचल पहाड़ी पर धूमावती मां को तांत्रिकों के द्वारा सिद्धियों की प्राप्ति के लिए पूजन भी किया जाता है। किताबों में धूमावती मां को महान शिक्षक के रूप में भी वर्णित किया जाता है, जो ब्रह्मांड का अंतिम ज्ञान है उसको प्रकट करती है।
मां धूमावती जो है भयानक रूप वाली भक्त को स्वतः ही जीवन से परे देखने, जीवन को भीतर की सच्चाइयों की तलाश करने की शिक्षा भी देती है। अब धूमावती मां की पूजा किस किस को करनी चाहिए? जैसा कि मैंने बताया कि धूमावती मां की पूजा तांत्रिक लोग करते हैं, विधवा लोग करते हैं, सन्यासी लोग करते हैं और अकेले व्यक्तियों के लिए आदर्श मानी जाती जिनका विवाह नहीं हुआ है और नहीं विवाह करने की इच्छा है, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, जिसकी पत्नी मर चुकी हो, जिसका पति मर चुका हो, या ऐसा तांत्रिक इसीलिए कहा जाता है कि जो तंत्र का काम करता है उसका परिवार नहीं बचता है, और तंत्र में वही व्यक्ति सफल होता है जो परिवार नहीं लेकर के चलता है। इसलिए हमारे गांव के बड़े बुजुर्ग कहा करते थे और अभी भी कहते हैं कि तांत्रिक मत बन, वंश का नाश हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस तांत्रिक विद्या में दस महाविद्या की उपासना करना पड़ती है और दस महाविद्या की उपासना शमशान में की जाती है और शमशान की पूजा में बलि देना पड़ती है। भूत, प्रेत, पिशाच, चुड़ैल, डाकन, जिन, जिन्नात, इन लोगों से बातचीत करना पड़ती है, दो दो चार चार हाथ करना पड़ता है। तो फिर आप अपने परिवार को नहीं बसा सकते। इसलिए जो व्यक्ति परिवार बसाने का दिल दिमाग से निकाल चुका हो, वही व्यक्ति मां धूमावती की उपासना कर सकता है। बस। यानी विधवा स्त्री, कोई सन्यासी या सन्यासी स्त्री, अकेला व्यक्ति जिसने विवाह नहीं किया हो, या फिर जिसकी पत्नी मर गई हो, या जिस स्त्री का पति मर गया हो, गृहस्थी लोग भी उनका आशीर्वाद तो ले सकते हैं, परंतु साधना पूजा अनुष्ठान नहीं करनी चाहिए। धूम धूम धूमावती ठ ठ, धूम धूम धूमावती ठ ठ। इस मंत्र को जो मनुष्य, जिसका नाम लिया मैंने, उन मनुष्यों के लिए, केवल गृहस्थी लोगों के लिए नहीं है, वह काले जादू और जीवन की अन्य तंत्र बाधाओं को दूर करने के लिए भी इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। ये महाविद्या धूमावती मां का बहुत प्रभावी मंत्र है।
ज्येष्ठा नक्षत्र में शुभ दिन से मां भगवती धूमावती के मंत्र का जाप करना चाहिए। और जैसे कि या तो नवरात्रि में करें या दक्षिण की ओर विजयादशमी के दिन करें। काला जादू दूर करने के उद्देश्य के लिए भी किया जाता है, परंतु इनकी जो उपासना की जाती है उसमें काले कपड़े पहने जाते हैं, दक्षिण में मुंह करके पूजा की जाती है और काला जादू को दूर करने, काला जादू को हटाने के लिए भी इनके मंत्र का प्रयोग किया जाता है। और महाविद्या धूमावती की पूजा जो है सफेद फूलों से करनी चाहिए, धूप लगाना चाहिए, घी का दीपक जला सकते हैं और इनका मंत्र का जप करने के बाद में कम से कम 11 माला, 21 माला, 27 माला का जप करें, फिर दशांश हवन करें और फिर अभिमंत्रित जल जो कलश में रखा होगा आपने, दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम धूमावती ठ ठ, दुम दुम तंत्र बाधा स्तंभय स्तंभय नाशय नाशय ठ ठ, कुछ भी मंत्र हो सकता है। ऐसे जो सबसे प्रचलित मंत्र है वह है दुम दुम धूमावती। यदि आपको कोई कार्य कराना हो तो फिर ठ ठ लगा सकते हो आप। तो इस प्रकार से मां धूमावती की उपासना कौन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है, उपासना कब करना चाहिए और इनकी उपासना हर कोई व्यक्ति क्यों नहीं करता है, ये सब चीज आज हमने आपको बता दी। तो श्रीमद् देवी भागवत कथा महापुराण के अंतर्गत जो हम 10 महाविद्या पर चर्चा कर रहे थे, उसमें एक महाविद्या यानी धूमावती मां के ऊपर हमने आज आपको अच्छी तरीके से बताने का प्रयास किया। यदि किसी मनुष्य को मां धूमावती का अनुष्ठान कराना हो तो वो देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से संपर्क कर सकता है। विधि विधान से जिस किसी को भी कराना हो उनका अनुष्ठान किया जाएगा। मां धूमावती अपने साधक को सारे सांसारिक बंधनों से आजाद करती है, सांसारिक मोह माया से विरक्ति दिलाती है। यही विरक्त भाव उनके साधनों को अन्य लोगों से अलग थलग और एकांतवास करने को प्रेरित करती है। इसीलिए कहते हैं कि जो परिवार का व्यक्ति है, सांसारिक प्राणी है, परिवार में रहना चाहता है, उसे मां भगवती की उपासना नहीं करनी चाहिए।
संन्यासी लोग होते हैं, संतुष्ट होते हैं, जो मिल गया ठीक, ना मिला ठीक, जो मिला खा लिया, पहन लिया, जहां भी ठहरने को मौका मिला ठहर लिए। तभी तो धूमावती धुएं के रूप में है, हमेशा अस्थिर। तो जिस व्यक्ति को धूमावती की सिद्धि होती है वह कभी भी एक जगह नहीं रह सकता, गतिशील होता है, धुएं के माफिक, बेचैन, उनका साधक भी बेचैन रहता है। और जिस व्यक्ति को बेचैनी पसंद आती हो वही मां धूमावती की साधना करे, अन्यथा नहीं करे। क्योंकि मैंने बार बार कहता हूं कि आप किसी भी देवी या देवता की साधना करते हैं, उपासना करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, तो उस साधक मनुष्य को पहले उस देवी देवता के गुणों को आत्मसात करना पड़ता है। इसीलिए मां भगवती धूमावती काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, तृष्णा इनके पास से दूर कर देती है और बड़े बेदर्दी से और बड़े रूखेपन से इन दस राक्षसों से अलग कर देती है और साधक अकेला रहना पसंद करने लग जाता है। यही तो मां धूमावती का रहस्य है। मां धूमावती सहस्त्र नाम भी है। साधक मनुष्य उनके सहस्त्र नाम का पाठ भी करते हैं। मां धूमावती के चेहरे पर हमेशा उदासी छाई रहती है। महाविद्या जरूर है, लेकिन उनका व्यवहार गांव टोले की दादी मां जैसा है, बूढ़ी है, इसलिए सभी के लिए मातृत्व भाव उनके मन में रहता है। तो जैसा कि मैंने कहानी आपको बताई है कि जब सती माता ने पिता के यज्ञ में स्वेच्छा से स्वयं को जलाकर भस्म कर दिया, तो उनके जलते हुए शरीर से जो धुआं निकला उसे धूमावती का जन्म हुआ। इसलिए वह हमेशा उदास रहती है। सती का जो कुछ बचा रहा उदास धुआं, बस। और दूसरी कहानी जो मैंने आपको बताई थी शॉर्टकट में, कि एक बार सती शिव के साथ हिमालय में विचरण कर रही थी, तभी उन्हें जोरों की भूख लगी। उन्होंने शिव से कहा, मुझे भूख लगी है, मेरे लिए भोजन का प्रबंध करो। शिव ने कहा, अभी कोई प्रबंध नहीं हो सकता। तब सती ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें ही खा जाती हूं। और वे शिव को ही निगल गई। जो शिवजी इस जगत के सर्जक हैं, परिपालक हैं। फिर शिव ने उनसे अनुरोध किया कि मुझे बाहर निकालो, तो उन्होंने उगलकर उन्हें बाहर निकाल दिया। निकलने के बाद शिव ने उन्हें शाप दिया कि अभी से तुम विधवा रूप में रहोगी। तभी से ये विधवा है, अभिशप्त है और परित्यक्त है। भूख लगना और पति को निकल जाना यह संकेत है, यह इंसान की कामनाओं का प्रतीक है जो कभी खत्म नहीं होती और इसलिए वह हमेशा असंतुष्ट रहता है। हर कथा के पीछे कुछ लॉजिक है। तो मां धूमावती उन कामनाओं को खा जाने वाली, नष्ट करने की ओर इशारा करती है। अब कहानी में देखिए कि कहानी में क्या होता है कि पहले तो वो शिव को खाती है, यानी आत्मरक्षा के लिए, यानी माने भूख लगी उनको और भूख की क्षुधा को शांत करने के लिए शिव को खा जाती है। यानी आत्मरक्षा के लिए वह किसी भी हद तक जा सकती है, यह उसका संकेत है, यह इंडिकेशन है। लेकिन दूसरी ओर वे शिव का शाप भी सहर्ष स्वीकार कर लेती है, यानी प्रकृति के, क्योंकि देवी जी प्रकृति है, तो प्रकृति के सृष्टि के नियमों को स्वीकार कर लेना चाहिए, ऐसा भी बताती है। इसलिए मां धूमावती रोग, शोक और दुख के नियंत्रक महाविद्या मानी जाती है। ये बहुत शक्तिशाली और प्रभावशाली है और इनके मंदिर इसीलिए कहीं पूरे विश्व में कम है और भारत में ये जितने भी हैं और कहीं पर मंदिर नहीं है। कामाख्या धाम में मां धूमावती का मंदिर है, बनारस काशी में मां धूमावती का मंदिर है और मध्य प्रदेश में पीताम्बरा पीठ दतिया में मां धूमावती का एक मंदिर है। तो मां धूमावती रोगों को, शोक को दूर करती है और मनुष्य की कामनाओं का नाश कर देती है और जो जो मनुष्य विपत्ति में उनके पास चला जाता है उनकी विपत्ति को दूर कर देती है।
बहुत से मनुष्य उन्हें अलक्ष्मी और विनाश की देवी ही मानते हैं। उनका जो चित्रण है, उनका जो फोटो है, वो एक वृद्ध दादी मां या नानी मां का चित्रण किया गया है। तो क्या एक दादी मां, एक नानी मां में एक वात्सल्य नहीं होगा अपने पुत्र या अपने पुत्र के भी पुत्रों के प्रति? इसका मतलब उस देवी में भी प्रेम तो है। इसीलिए धूमावती जो है सौभाग्यदायी भी है। इसलिए मां धूमावती की उपासना हर किसी मनुष्य को नहीं करनी चाहिए। और जब भी कराएं कोई अनुष्ठान वगैरह तो किसी योग्य व्यक्ति से कराएं, ताकि अपने शत्रुओं से मुक्ति ले सकें, आर्थिक उन्नति प्राप्त कर सके, कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकें और व्यक्तित्व को प्रभावकारी कर सकें। और यहां तक कि कुंडलिनी जागरण में भी मां धूमावती का रोल होता है। तो धूम धूम धूमावती ठ ठ, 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 धूम धूम धूमावती ठ ठ। दुम्रा मतीव सतीव पूर्णात सा युग्मे सौभाग्यदात्री सदैव करुणामयी। त्रिपाद हस्त नयनम नीलांजनम चयोपमम शूलाशी सूची हस्तम च घोर द्रष्टाम अट्टहासिनीम। ये मां धूमावती का ध्यान मंत्र है। और जब भी उनकी पूजन अर्चन करते हैं तो ओम अघोर रुद्राय नमः, इसकी इनकी भी पूजा करना जरूरी होता है। धूमावती मुखम पातु धूम धूम स्वाहा स्वरूपिणी, ललाटे विजया पातु मालिनी नित्य सुंदरीम, कल्याणी हृदय पातु हसरीम नाभि देशिके, सर्वांग पातु देवेशी निष्कला भगमालिना, सुपुण्यम कवचम दिव्यम यह पठेत भक्ति संयुक्तः सौभाग्यमयतम प्राप्त जाते देवी तुरम ययो।
ये मंत्र बोलते हुए जो मां धूमावती का अनुष्ठान का जो कलश का जल होता है उसे सब जगह छिड़कना चाहिए। ओम भद्रकाल्ये नमः, ओम महाकाल्ये नमः, ओम डमरुवादकारिणी देव्ये नमः, ओम स्फारित नयना देव्ये नमः, ओम कंटकित हासिन्ये नमः, ओम धूमावत्ये नमः, ओम जगत्कर्ते नमः, ओम शूर्पहस्ताय नमः। ये मां धूमावती के विशेष आठ नाम हैं। जो व्यक्ति इन आठ नामों को कम से कम सवा सौ माला करता हो तो उसके रोग, शोक, दुख का नाश हो सकता है। परंतु ध्यान रहे, यह खुले आसमान के नीचे किसी नदी किनारे, काली मंदिर में, शमशान में ही करना चाहिए। जय माता दी, जय मां कामाख्या। मां भगवती धूमावती का आशीर्वाद आप सबके ऊपर बना रहे, ऐसी कामना हम जगत जननी से करते हैं। धूम धूम धूमावती ठ ठ, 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 धूम धूम धूमावती ठ ठ। धूम धूम धूमावती ठ ठ, धूम धूम धूमावती ठ ठ। काका रुणति कृष्ण भा भिन्न दंता विरागिणी, मुक्त केशी सुधूम्राक्षी क्षुत्र शार्ता भयातुरा, चंचला चाति कामार्ता क्लिष्टा पुष्टाल सांगिता, मलिना श्रमणी रक्ता व्यक्त गर्भ विरोधिनी, घृत सर्प ग्रहस्ता च ध्येया धूमावती परा।